हेलो बच्चों, बीएससी थर्ड ईयर का नेक्स्ट लेक्चर है क्वांटम सेकंड जो हम करते हैं मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल पर क्वांटम जो हम अप्लाई कर रहे थे। तो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक और है हमारा जिसमें हाइड्रोजन के ऊपर LCAO-MO theory अप्लाई करनी है और H2 मॉलिक्यूल में भी हमको श्रोडिंगर इक्वेशन का सॉल्यूशन करना है। तो H2 प्लस आयन अकेला ऐसा मॉलिक्यूलर सिस्टम है, ऐसा अकेला आणविक तंत्र है जिसके थ्रू हम श्रोडिंगर इक्वेशन का सॉल्यूशन कर सकते हैं, है ना, क्योंकि वो सिंगल इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है, है ना। H2 प्लस में देखो एक ही जो है वो इलेक्ट्रॉन होता है, तो इसलिए जब हम इसका रियल वेव फंक्शन कैलकुलेट करते हैं तो कैसे करेंगे और उसके थ्रू हम उसकी एनर्जी भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो हम इसको अप्लाई करेंगे LCAO-MO अप्रोच को। तो देखिए सबसे पहले हमें पता है श्रोडिंगर इक्वेशन क्या होती है, H cap psi equals to E psi, है ना। ध्यान से देखते जाइए, आपको सिर्फ इसके अंदर श्रोडिंगर इक्वेशन पर अपने क्वांटम के पोस्टुलेट और H2 प्लस आयन के लिए जो सिस्टम हो सकता है, है ना, जिसमें अपन ने पहले ध्यान हो तो किया था, जो डायग्राम मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए बॉन्ड ओपेनहाइमर अप्रॉक्सीमेशन में जब हमने बताया था कि सिंगल इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम अगर है तो इलेक्ट्रॉन हो सकता है जब एक एटम के पास है मॉलिक्यूल में तो दूसरे एटम से उसकी इंटरेक्शन नहीं हो रही होगी, है ना, तो उसका वेव फंक्शन उस वक्त ए के रिस्पेक्ट में होगा, एच ए हम जिसको कह रहे हैं। और अगर मान लीजिए ये इलेक्ट्रॉन जब दूसरे एटम के साथ इंटरेक्शन करेगा तो इस एच ए के साथ इसका कोई वेव फंक्शन नहीं होगा, ठीक है। ये वाला हमें कॉन्सेप्ट यहाँ पर ध्यान रखना है। तो देखिए अपने पास श्रोडिंगर इक्वेशन है, अगर हम इस इक्वेशन को दोनों साइड ही इसके कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट शाई स्टार से मल्टीप्लाई करके और स्टीरियो स्पेस में इसका हम इंटीग्रेशन कर दें, यानी कि इसको त्रिविम में हम इसका समाकलन कर दें, तो ये इक्वेशन हमारे पास कैसे आ जाएगी, हमको पोस्टुलेट से ही पता है। इंटीग्रेशन में लिमिटेशन क्या हो जाएगी, माइनस इनफाइनाइट से प्लस इनफाइनाइट। शाई और शाई स्टार से हमने इसको मल्टीप्लाई किया है और हैमिल्टोनियन हमारे पास आ गया ऑपरेटर, और इसको इंटीग्रेट करना है तो हमारे पास क्या हो जाएगा, ये डी टॉर्क इक्वल्स टू इधर क्या है एनर्जी, तो इसकी भी लिमिट्स वही माइनस इनफाइनाइट से plus infinite psi E into psi star d torque. ये हमने इसको इसमें मल्टीप्लाई करके इक्वेशन सेकेंड ऑब्टेन कर ली। तो इसमें टोटल अगर एनर्जी हम बताएं तो हमें मालूम है पूरे सिस्टम की टोटल एनर्जी कैसी रहती है, कांस्टेंट रहती है, तो हम इसको बाहर निकाल सकते हैं, कांस्टेंट का इंटीग्रेशन नहीं होगा तो ये देखो क्या रह जाएगा, ये इक्वेशन एज सच रह जाएगी, बस ये ई को हमने बाहर निकाल दिया इस इक्वेशन में, नंबर थ्री हो गई ये इक्वेशन। तो इस इक्वेशन थ्री से एनर्जी हम निकाल सकते हैं, इस पूरे फैक्टर को हम इधर डिवाइड कर सकते हैं। ध्यान से देखिए इक्वेशन को, अगर हम एनर्जी निकालना चाहते हैं तो लेफ्ट हैंड साइड पर जो हमारे पास हैमिल्टोनियन ऑपरेटर है उसको हम डिवाइड कर देंगे इससे। ये जो हमारे पास शाई शाई स्टार डी टॉर्क आया है और ये हमें पता है यहाँ पे शाई जो डिनोमिनेटर में है ये रियल फंक्शन है, ये वास्तविक फलन है, है ना। तो हम इस इक्वेशन को ध्यान रखेंगे और इसको ये अगर रियल फंक्शन है डिनोमिनेटर में तो हम इसको लिख देंगे शाई स्टार डी टॉर्क। ये इक्वेशन फोर्थ आपको आगे ध्यान रखनी है। अब ये तो हमारे पास पोस्टुलेट में भी था कि हम एनर्जी जब निकालते हैं किसी सिस्टम की तो ये एवरेज एनर्जी यही होती है और डिनोमिनेटर में ये वेव फंक्शन नॉर्मलाइज्ड होना चाहिए, होगा, बट हमें किसके लिए कैलकुलेट करना है, H two plus molecule ion के लिए। तो इस H two plus molecule ion के लिए हमें क्या करना है, हैमिल्टोनियन वैल्यू निकालनी है और फिर इक्वेशन फोर्थ में वो सारी रखनी है और फिर इनके वेव फंक्शंस निकालने हैं और डिनोमिनेटर में हम उसको नॉर्मलाइज्ड रख के, प्रसामान्यीकृत रख के उसको हम सॉल्व करेंगे। तो देखिए हमने माना कि हमारे पास ये जो H two molecule है उसमें एक एटम तो एच ए है और दूसरा एटम एच बी है और इलेक्ट्रॉन उसमें एक है ही सिंगल। अब बॉर्न ओपेनहाइमर के अकॉर्डिंग न्यूक्लियस का मूवमेंट होता है इलेक्ट्रॉन के रिस्पेक्ट में बहुत ही नेग्लिजिबल, तो एच ए और एच बी के बीच की डिस्टेंस are तो रहती है कांस्टेंट, है ना। एच ए और इलेक्ट्रॉन के बीच की डिस्टेंस को हमने कहा आर ए और एच बी और इलेक्ट्रॉन के बीच की डिस्टेंस को आर बी, और ये दोनों वेरिएबल हैं, आर ए और आर बी वेरिएबल्स होंगे। और इलेक्ट्रॉन जब ए के साथ कर रहा है इंटरेक्ट तो इसका वेव फंक्शन होगा शाई ए, जिसको हम कहते हैं आधार फलन, ये मैंने आपको पुराने लेक्चर में बताया है। और जब वो बी के साथ इंटरेक्शन करेगा तो उसका वेव फंक्शन होगा शाई बी। अब हमको इसके ऊपर लगाना है श्रोडिंगर इक्वेशन को, तो H two plus ion के लिए हैमिल्टोनियन हम निकालना चाहेंगे। तो जनरल पहले बताइए हैमिल्टोनियन क्या होता है। देखिए हमें पता है minus H square upon eight pi square M del square plus V, है ना। अब हमारे पास ये पूरा सिस्टम है, तो जब इलेक्ट्रॉन एच ए के साथ इंटरेक्ट करेगा तो उसका जो पोटेंशियल एनर्जी है वो अलग होगी, that is called V one. तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी, V one equals to minus E square upon R A. ये ई स्क्वायर क्या है, इसका चार्ज है इलेक्ट्रॉन का। और जब इलेक्ट्रॉन बी के साथ करेगा तो वो minus E square upon R B होगा। इसी तरीके से जब न्यूक्लियस आपस में इंटरेक्शन कर रहे हैं तो वो we three होगा ई स्क्वायर अपॉन आर, क्योंकि न्यूक्लियस पे चार्ज पॉजिटिव है तो ये पॉजिटिव वैल्यू होगी। तो यानी यहाँ पे जो ये पोटेंशियल एनर्जी है वो एटम की ना हो कि इस पूरे मॉलिक्यूलर सिस्टम की है, वो क्या होगी? Capital V equals to V one plus V two plus V three हम ये सारी वैल्यूज को ऐड कर देंगे। तो वी क्या हो जाएगी? Minus E square upon R A minus E square upon R B plus E square upon capital R. इस कैपिटल वी की वैल्यू को हम रखेंगे इस वाले हैमिल्टोनियन में। क्लियर है? है ना? आपको केवल इसके अंदर अपने श्रोडिंगर इक्वेशन को लेकर स्टार्ट करना है और उसको अपने शाई स्टार से मल्टीप्लाई करके नॉर्मलाइज्ड फंक्शन तक लाना है। फिर अपने मॉलिक्यूलर सिस्टम में पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू निकाल के और हैमिल्टोनियन में रख देनी। तो देखो ये हमने वी की जगह पे ये वैल्यू रख दी है, ये आपके सामने हैमिल्टोनियन है किसके लिए? H two plus ion के लिए। इस आयन के लिए ये हमारे पास आ जाएगा, तो वी की जगह आ जाएगा। देखो ये तीनों जो हमने पोटेंशियल की वैल्यूज निकाली है, ठीक है। देखिए अब हम इसमें क्या करेंगे, ये जो हैमिल्टोनियन हमने निकाला है इस इक्वेशन सेवन से, इसको हम अपनी इक्वेशन वन श्रोडिंगर इक्वेशन में पुट कर देंगे। तो यहाँ पे देखो एच कैप की जगह ये पूरा है ही psi equals to E psi, है ना, ये हो जाएगा। यहाँ तक हमें ध्यान रखना है। अब ये हमने ऐसा क्यों किया, क्योंकि हाइड्रोजन एटम में केवल एक प्रोटॉन और एक इलेक्ट्रॉन होता है, तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी वी को हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, ई स्क्वायर अपॉन are जो माइनस में है। लेकिन जब मॉलिक्यूल और आयन में पोटेंशियल एनर्जी हमें कैलकुलेट करनी है तो न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन के बीच में जो इंटरेक्शंस हो रहे हैं ना, वो हमने इसमें इंक्लूड किए हैं। तो इसलिए देखो इसके अंदर हमने जो न्यूक्लियस के आपस के इंटरेक्शन है, इस न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन के जो इंटरेक्शन है वो सारा ऐड कर दिया ना, तब वो पोटेंशियल एनर्जी आई है। तो इन सबको हमें इंक्लूड करना बहुत ज़रूरी था। तो जब हमने एच ए का इंटरेक्शन किया इलेक्ट्रॉन से तो वो एनर्जी वी वन हो गई, एच बी का इंटरेक्शन हुआ तो उसकी एनर्जी वी टू हो गई, और जब न्यूक्लियर इंटरेक्शन हुआ तो वो वी थ्री हो जाती है। तो यहाँ तक से हमने जो कैलकुलेट की पोटेंशियल एनर्जी वो हमने रख दी हैमिल्टोनियन में, और हैमिल्टोनियन से इक्वेशन वन जो हमारे पास श्रोडिंगर इक्वेशन थी, यहाँ तक हमारा काम कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट हमको मालूम है कि हमने क्या बनाया है, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेंगे, क्योंकि मॉलिक्यूल बन गया है। तो एटॉमिक ऑर्बिटल्स हम कैसे शो करते हैं कि जैसे एक एटम है, उस एटम के कॉम्बिनेशन से सिर्फ उस एटम का वेव फंक्शन होगा शाई। अगर दो एटम है तो शाई वन और शाई टू हो जाएँगे, तीन है तो psi one psi two psi three हो जाएँगे। तो यहाँ पर हमारे पास क्या क्या है, एच ए और एच बी, तो उसके वेव फंक्शन क्या होंगे, शाई ए और शाई बी। तो एक जनरल जो फॉर्मूला मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स के लिए दिया गया है वो आ, क्या है, देखो मैं आपको पहले इसको क्लियर करूँ आपके लिए।
तो देखिए हमें पता है वेव फंक्शन, फंक्शंस जो होते हैं ना वो इंडिविजुअल एटम्स के वेव फंक्शन के मल्टीप्लिकेशन का प्रोडक्ट होता है। तो psi molecular orbital equals to psi one into psi two into psi N E, जो जितने भी नंबर ऑफ एटम्स पार्टिसिपेट कर रही है तो वो हो जाता है। तो सपोज कि आई एटम्स थे, उन्होंने कंबाइन होकर के मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनाए, तो एक जनरल फॉर्मूला हमारे पास क्या होगा, वो सबको ऐड कर दोगे आप सब, क्योंकि जब मिक्सिंग होती है, आ, आ, हमको पता है कि मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल जब बनते हैं तो एटॉमिक ऑर्बिटल मिक्स होते हैं, और जितने एटॉमिक ऑर्बिटल पार्टिसिपेट करते हैं आफ्टर मिक्सिंग उतने ही मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनते हैं। तो हर एटम का एक मिक्सिंग कोफिशिएंट भी होता है, मिश्रित गुणांक जिसको हम कहते हैं, मिश्रण गुणांक। तो यहाँ पर दो कंबाइन करेंगे, बट जनरल फॉर्मूला क्या होगा उसका, शाई आई अगर मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बन रहे हैं तो उनके मिक्सिंग कोफिशिएंट भी उसके साथ इंक्लूड होंगे। तो समेशन ऑफ, ये देखिए, summation of C I into psi I, ये हमारे पास इनके मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल को कैलकुलेट करने के लिए फॉर्मूला है। और इस आई की लिमिट क्या है, वन एटॉमिक ऑर्बिटल से लेके और एन एटॉमिक ऑर्बिटल तक होगा, है ना। और इसमें मैंने लिख दिया है यहाँ पे सी को हम क्या कहते हैं, मिश्रण गुणांक, मिश्रित जो गुणांक होते हैं। अब अगर हम इस इक्वेशन टेन को अपने H two plus ion पे अप्लाई करेंगे तो हमें पता है शाई आई के मान एक तो होगा शाई ए जो एच ए के लिए है, और दूसरा होगा शाई बी जो कि एच बी के लिए है, है ना। तो हमारे पास शाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल क्या होगा, शाई ए का मिक्सिंग कोफिशिएंट होगा सी वन और शाई बी का हो जाएगा सी टू। तो हमारे पास इस फॉर्मूले को अपने मॉलिक्यूल पे अप्लाई करने पर जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का वेव फंक्शन मिलेगा वो क्या होगा, C one psi A plus C two psi B. ठीक है, नोट कर लो आप बच्चों, ये हो जाएगा हमारे एच टू प्लस आयन के लिए। अब जब इलेक्ट्रॉन एच ए से इंटरेक्शन करता है तो हमें पता है कि उसका सेकंड वाले एच बी के साथ कोई इंटरेक्शन नहीं है, ऑब्वियसली उस वक्त कोई मिक्सिंग पॉसिबल नहीं है सेकंड के साथ, तो सी टू जीरो होगा, तो सी वन का मान उस वक्त वन होगा। और जब इलेक्ट्रॉन इंटरेक्ट करेगा एच बी के साथ तो सी टू का मान वन होगा और सी वन के रिस्पेक्ट में कुछ भी उसकी वैल्यू नहीं होती है, पॉसिबिलिटी नहीं होगी उसकी जब वो इलेक्ट्रॉन एच बी के तरफ आ रहा है तब एच ए के पास आ पाए। तो ये दो कंडीशंस हमें यहाँ पर अप्लाई करनी है। ठीक है बच्चों, तो अब हमको एक एक बार में एक बार जब इलेक्ट्रॉन एच ए के साथ इंटरेक्शन करेगा तो C one equals to one रखना है, और जब वो एच बी के साथ करेगा तो C two equals to one रखना है, ये हमें ध्यान रखना है। अब हमारा जो सिस्टम है वो है एच टू प्लस, जिसमें दोनों एटम यानी न्यूक्लियस सेम है, ए और बी एटम दोनों सेम है। तो उस केस में होता क्या है, मिश्रण गुणांक जो मिक्सिंग कोफिशिएंट है वो सी वन और सी टू दोनों सेम होते हैं। और वेव फंक्शंस में जब हम इलेक्ट्रॉन डेंसिटी के बेस पर निकालते हैं तो हमें मालूम है कि वो हम स्क्वायर कर देते हैं। तो यहाँ पर For our molecular system, for because both atoms are same, तो सी वन और सी टू बराबर होंगे, तो C one square equals to C two square होगा, यानी कि सी वन की value plus minus C two होगी। इसका रीज़न है, हमें पता है कि हम मॉलिक्यूल बना रहे हैं, है ना, और मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी के अकॉर्डिंग जितने एटम पार्टिसिपेट करते हैं उतने ही मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनते हैं। तो एक तो होता है बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल और एक होता है एंटी बॉन्डिंग। तो ऑब्वियसली अगर एक, अ, बॉन्डिंग हो रही है तो दूसरा उसके विपरीत होगा, इसलिए इसकी दो पॉसिबल वैल्यूज हमने दिखाई हैं, C one equals to plus minus C two. अब इनकी वैल्यूज का मतलब समझिए। पहला क्या है, ये क्या कह रहा है, when both wave functions are of same sign, अगर दोनों के वेव फंक्शन एक ही साइड है, ये मैंने आपको लास्ट वाले लेक्चर में बताया था, तो इनके वेव फंक्शंस क्या होंगे, ऐड हो जाएंगे क्योंकि वो बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेंगे। तो पहला वाला वही हमें शो कर रहा है कि इनके अगर वेव फंक्शन दोनों के तरंग फलनों का चिन्ह अगर समान है तो सी वन की वैल्यू और सी टू की वैल्यू में सी टू वाली प्लस में होगी, पॉजिटिव साइन। और दूसरी वाली वैल्यू क्या है, when both wave functions are with opposite sign, अगर दोनों विपरीत, अ, अ, चिन्ह वाले हैं, यानी उनमें कोई पॉसिबिलिटी कैसी वाली है, अगर शाई ए ऐसा है तो शाई बी विपरीत, तो ये तो हो जाएगा प्लस सी वन, तो ये हो जाएगा माइनस सी टू। इसका मतलब कि जो दूसरा वाला वेव फंक्शन है उसके मिक्सिंग कोफिशिएंट की वैल्यू माइनस में होगी, इसलिए हमने ये बताया है कि पॉसिबिलिटी क्या होगी, एक प्लस और एक माइनस। तो क्योंकि इन दोनों के कॉम्बिनेशन से हमको मिलते हैं, अ, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, तो ये सारी सिचुएशंस हमें किस में रखनी है, हमारे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल की वैल्यू में। तो आप देखो हमारे पास इक्वेशन फोर्थ कौन सी थी, ये हमने निकाली है अभी, जो मैंने आपको फिर से लिखी है, जिसमें एवरेज एनर्जी हमने निकाली इसको वास्तविक फलन रखते हुए, और ये हमारे मॉलिक्यूलर, ये तो हमने पोस्टुलेट से निकाला है, और ये हमारा एच टू प्लस के लिए जो अभी इलेवन हमने जो इक्वेशन निकाली थी एच ए और एच बी के लिए मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का वेव फंक्शन। तो हम यहाँ पे जहाँ शाई और शाई स्टार जो भी वैल्यू है फंक्शन, वो यही वाला है एच टू प्लस के लिए, हम इसको इक्वेशन फोर्थ में रख दें तो हमें क्या मिलेगा, ध्यान से देखिए, हम इक्वेशन इलेवन से इक्वेशन फोर्थ में वैल्यू रख रहे हैं, ध्यान से देखते जाइए। ई इक्वल्स टू शाई है पहले, तो शाई की वैल्यू हमने ये पूरी रख दी, C one psi A plus C two psi B. फिर आ गया एच कैप हैमिल्टोनियन ऑपरेटर, फिर शाई स्टार उसी का कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट, दूसरा भी सेम है, तो C one psi A plus C two psi B वापस आ गया, और d torque upon psi square d torque में क्या आ जाएगा, C one psi A plus C two psi B whole square d torque. तो ये वैल्यू हमने हमारे एच टू प्लस आयन के लिए जो थी उसको हमने रख दिया हमारे पोस्टुलेट से दो एनर्जी की वैल्यू आई थी। अब हमको पहले सिर्फ अकेले इसको सॉल्व कर देना है, क्योंकि ये हमारा क्या है, रियल फंक्शन है, और रियल फंक्शन को हम इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं, क्योंकि ये क्या होगा, कोई रियल फंक्शन अगर है तो वो नॉर्मलाइज्ड होना चाहिए, और मिक्सिंग कोफिशिएंट के वैल्यूज हम कैलकुलेट कर सकते हैं वेरिएशन मेथड से। मिश्रण गुणांकों को हम, अ, भिन्न, परिवर्तन, अ, की भिन्नता विधि होती है, उसके थ्रू हम इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। देखो बच्चों, मैंने आपको इसमें मेंशन कर दिया है कि हम, अ, मिश्रण गुणांकों के मान निकाल सकते हैं वेरिएशन मेथड की हेल्प से। अब क्वांटम, अ, के अनुसार हमें मालूम है कि श्रोडिंगर इक्वेशन तब ही, अ, वैलिड, मतलब, अ, क्या कहना चाहिए, उसके मान तभी मान्य होंगे जब ये तरंग फलन शायद नॉर्मलाइज्ड हो, यानी कंडीशन ये होनी चाहिए जो मैंने आपको मेंशन करी है अभी, psi square d torque must be equals to one, ये होना ही चाहिए। तो इसके लिए हमारे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल वाली फंक्शन क्या थी, रियल, अ, जो फंक्शन था ये था C one psi A plus C two psi B whole square d torque equals to one. अब हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे, ए प्लस बी का होल स्क्वायर जैसे हम सॉल्व करते हैं ना बच्चों, कंफ्यूज नहीं होना है। तो हम एक बार C one square psi A square करेंगे plus C two square psi two square करेंगे, और तीसरा क्या हो जाएगा, plus two C one C two psi A psi B. तो बिल्कुल ए प्लस बी के होल स्क्वायर की तरह हमें इसको सॉल्व करना है। तो देखिए आपने क्या करा इसको सॉल्व करते हुए, C one psi A plus C two psi B का होल स्क्वायर है, है ना। तो देखो C one square psi A square d torque हो गया, एक बार इसका, इसको ए मान लीजिए, इसको बी मान लीजिए, plus C two square psi B square d torque plus two C one C two psi A psi B d torque equals to one. ये हमने इसको सिंपल वे में ओपन कर दिया है आपके लिए। अब जो कॉफिशिएंट्स हैं वो तो कांस्टेंट वैल्यूज हैं, हमने उसको इंटीग्रेशन से बाहर लिख करके ऐसे इसको शो कर सकते हैं। आपके लिए बहुत इजी होगा ये पता लगाना कि वैल्यू कौन सी वाली नॉर्मलाइज्ड है और कौन सी वाली म्यूचुअली ऑर्थोगोनल सेट वाली है। आप देखिए मैंने ये इस इक्वेशन में लिखा है, इक्वेशन थर्टीन में सारे सी वन सी टू और C two C one C two को बाहर रखते हुए, है ना। तो अब आपको इस इक्वेशन थर्टीन पर दोनों केसेस लगाने, कौन से वाले, जब इलेक्ट्रॉन एच ए से इंटरेक्ट कर रहा है तो सी वन वन होगा, जब इलेक्ट्रॉन एच बी से इंटरेक्ट कर रहा है तो सी टू वन होगा। तो हम ऐसा करेंगे तो इस इक्वेशन थर्टीन को ध्यान से देखते जाओ, एक एक कंडीशन को रखते जाओ। देखिए थर्टीन ऊपर मैं आपको दिखा रही हूँ, हमने रखा जब C one equals to one है तो देखो C one equals to one, और psi A square d torque equals to one होता है है ना, नॉर्मलाइज हो गया, ये देखो ये लिखा है equals to one plus C two square तो जीरो, तो ये जीरो से सब मल्टीप्लाई हो गया जीरो हो गया, इसमें भी सी टू मल्टीप्लाई हो गया जीरो, केवल क्या रह जाएगा, सी वन तो वन हो गया और केवल psi square d torque equals to one रह जाएगा इस इक्वेशन का सॉल्यूशन। इस पूरी इक्वेशन थर्टीन में जब हम सी वन को वन रखेंगे तो psi A square d torque one हो जाएगा। सिमिलरली केस टू क्या है, जब इलेक्ट्रॉन एच बी से इंटरेक्ट करेगा तो सी टू का मान वन होगा, उस केस में सी वन भी जीरो हो जाएगा, लास्ट वाला two C one C two भी जीरो, सिर्फ ये रह जाएगा जिसमें सी टू तो वन हो जाएगा और psi B square d torque रह जाएगा इक्वल्स टू वन, ये नॉर्मलाइज्ड वाला हमारे पास आ गया। ये दोनों ही इक्वेशन फोर्टीन और फिफ्टीन इक्वेशन थर्टीन में ये मान रखने पर हमें प्राप्त हो जाएंगी। अब देखिए आपके लिए मैंने अभी इन दोनों इक्वेशन थर्टीन और केस वन केस टू को नहीं रब किया है, और हमारे पास इक्वेशन थर्टीन में, इस इक्वेशन थर्टीन में जब हम ये वैल्यूज पुट करते हैं तो थर्टीन इक्वेशन क्या फॉर्म ले लेगी, देखो ये नॉर्मलाइज्ड है तो सी वन स्क्वायर प्लस ये नॉर्मलाइज्ड है तो C two square plus two C one C two into zero, ये पूरा म्यूचुअली ऑर्थोगोनल सेट है। ये देखिए आपके सामने मैंने लिख दिया, ये इक्वेशन थर्टीन से ही है, ये नॉर्मलाइज्ड वन, ये नॉर्मलाइज्ड वन और ये वाला जीरो, तो ये हमारे पास क्या रह जाएगा, C one square plus C two square plus two C one C two into zero equals to one. तो ये तो हो गया पूरा ही जीरो, क्या रह गया C one square plus C two square equals to one, जिसमें मैंने आपको बता दिया ये हमने सारे जो क्वांटम के नियम हैं उसके थ्रू ये पॉइंट्स हमने रखे हैं। क्लियर है ना बच्चों? अब आप देखिए हमको ये मालूम है since in H two plus ion both nucleus are same, और ये हमने बताया था मिक्सिंग कोफिशिएंट इक्वल होंगे तो सी वन स्क्वायर बराबर सी टू स्क्वायर होंगे, और इनकी वैल्यूज हम निकालते हैं वेरिएशन मेथड से, तो वो C one square equals to C, हमने क्या करा देखो ये मैं क्या कह रही हूँ, सी वन स्क्वायर और सी टू स्क्वायर सेम है, तो इस इक्वेशन में हमने सी टू का मान सी वन के बराबर रख दिया, तो फ्रॉम इक्वेशन सिक्सटीन अगर हम सेवनटीन से वैल्यू रख दें तो ये C one square plus C one square equals to one हो जाएगा, यानी कि two C one square equals to one और सी वन का मान हमको मिल जाएगा। तो हमने इसको पुट कर दिया, देखिए इक्वेशन सिक्सटीन में एक अपनी जो सेवनटीन्थ वाली कंडीशन है तो सी वन की वैल्यू को ही हमने सी टू के बराबर कर दिया, तो ये हम लिख सकते हैं इसको इस तरीके से, तो आपके पास आ जाएगा two C one square equals to one, हमने सी टू को भी सी वन के बराबर रख दिया है, तो सी वन का मान आ गया हमारे पास suppose one by root two. अब हमने क्या कहा था, सी वन का मान जब हम निकालेंगे तो इसके लिए दो पॉसिबल वैल्यूज हैं सी टू की, प्लस और माइनस सी टू। जब उनकी दूसरे वाला जैसे सी वन हमारा ये आ गया plus one upon root two है ना, एक बार मैं थोड़ा सा साफ सुथरा सा लिख दूं आपके लिए इसको, देखिए, हमारे को मालूम है अगर ये फ़र्स्ट वाले के लिए मिक्सिंग कॉफिशिएंट है plus one by root two तो हो सकता है सेकंड वाला भी इसी साइन पर हो तो वो प्लस में ही होगा, यानी कि प्लस सी टू। लेकिन अगर वो उसके अपोजिट साइड में है तो माइनस सी टू होगा ना। तो ये है सी वन की जब वैल्यू निकाल ली तो सी टू के मान दो हो सकते हैं पॉसिबल, प्लस माइनस और सी टू। इसका मतलब हमने देखो सी वन के मान लिख दिए plus minus one upon root two. तो केवल आपको फाइनली क्या दिखाना है कि इसकी टू पॉसिबल वैल्यूज क्या होंगी। एक बार जब दोनों कंबाइन हो रहे हैं तो ये हो जाएँगे बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, और जब ये दोनों एक दूसरे से एंटी होंगे तो एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल होंगे। तो इसकी जो वैल्यूज होंगी वो कैसे शो करोगे आप सी वन और सी टू की? पहली पॉसिबल वैल्यू क्या है? Plus one upon root two और plus one upon root two, और सेकंड क्या है? Plus one upon root two और minus one upon root two. तो यहाँ पे ध्यान रखना है ये दूसरी वाली वैल्यू ही चेंज हो रही है सी टू वाली, है ना। एक दूसरे के विपरीत साइन होंगे तो दूसरा वाला साइन विपरीत हो जाता है, है ना। ये हमने सीधा सीधा इस इक्वेशन थर्टीन से कैलकुलेट, सॉरी सिक्सटीन से हमने इसको निकाल के और ये वैल्यूज पुट करी है सेवनटीन से, है ना। अब हमारे पास दो जो सेट हैं मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल के, तो कैसे शो कर देंगे हम, वैल्यूज रख देंगे। देखिए फर्स्ट सेट के लिए हम कैसे शो कर देते हैं मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल को, शाई प्लस मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, यानी कि जब वो दोनों ऐड हो रहे हैं तो इस मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल को हम ऐसे शो करते हैं। और जो सेकंड सेट है उसके लिए शाई माइनस, है ना, यानी कि एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, ऐसे हम इसको शो कर देते हैं। तो हम बस वैल्यूज रख देंगे। शाई प्लस मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का मतलब हो गया C one psi A plus C two psi B, तो क्या हो जाएगा plus one upon root two psi A plus one upon root two psi B, यानी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में दोनों वेव फंक्शन देखिए ऐड हो रहे हैं, वैल्यू है वन अपॉन रूट टू। और अगर एंटी बॉन्डिंग है तो C one psi A minus C two psi B, तो ये क्या हो जाएगी वैल्यू, अगर C one plus one upon root two psi A लिखोगे तो सी टू हो जाएगा minus one upon root two psi B, यानी कि वेव फंक्शन एक दूसरे के विपरीत दिशा में value one upon root two है, है ना। ये हो जाता है हमारा वेव फंक्शन का मान, जब किसका, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स के लिए। अब इसके थ्रू हम एनर्जी, देखो मैंने ऊपर हेडिंग डाल दी है कि हम वेव फंक्शन की हेल्प से इनकी एनर्जीज निकाल सकते हैं। कैसे, क्योंकि शाई प्लस है तो वो एनर्जी बॉन्डिंग वाली एनर्जी से रिलेटेड है, और अगर वो शाई माइनस है तो वो एंटी बॉन्डिंग वाली एनर्जी से रिलेटेड है। अब इस एनर्जी को हम कैलकुलेट करते हैं तीन इंटीग्रल्स के बेसिस पर, है ना। तीन इंटीग्रल दिए गए हैं, उन इंटीग्रल के द्वारा हम इनको कहते हैं, यानी ये है हमारे समाकलन कहलाते हैं। ये कौन कौन से, कूलाम समाकलन, कूलाम इंटीग्रल, जिसको हम एच ए ए या एच बी बी से रिप्रेजेंट करते हैं, ये हमारा ऊर्जा से रिलेटेड है।
दूसरा है रेजोनेंस यानी अनुनाद समाकलन। अनुनाद ऑब्वियसली ए और बी के बीच में होगा तो इसका सिंबल एच ए बी से हम शो करते हैं। और तीसरा है ओवरलैप इंटीग्रल, मतलब कि सम, आ, ये होता है अतिव्यापन इंटीग्रल, ये भी ए और बी के बीच में ओवरलैपिंग होती है तो इसका सिंबल है एस ए बी। ये हमें ध्यान रखने वाली बात है क्योंकि ये हमारे आ, इसमें वेरिएशन मेथड में यूज़ होने वाली एनर्जी के लिए हम यही यूज़ करते हैं। ठीक है, इन तीन इंटीग्रल के बेसिस पर, इन तीन समाकलनों के बेसिस पर हमने जब परिवर्तन विधि को यूज़ किया, वेरिएशन मेथड यूज़ किया, हमें मालूम है कि एनर्जी कब स्टेबल होती है या कौन सी एनर्जी पर कोई मॉलिक्यूल स्टेबल होगा जब उसकी एनर्जी मिनिमम हो। और मिनिमम हम यहाँ पे क्या वैल्यूज़ निकाल पा रहे हैं मिक्सिंग कोफिशिएंट्स के बेस पर। तो एनर्जी को हमें इन मिक्सिंग कोफिशिएंट के रिस्पेक्ट में ही सॉल्व करना है। तो अगर हम इसमें एनर्जी को मिक्सिंग कोफिशिएंट के रिस्पेक्ट में ही डिफ्रेंशिएट करें तो वो मिनिमम आनी चाहिए, यानी ज़ीरो आनी चाहिए, तो ही ये स्टेबल होगा। तो जब हम एक एटम के रिस्पेक्ट में निकालेंगे तो वो C one del E upon C one equals to zero होना चाहिए, ज़ीरो मतलब मिनिमम होनी चाहिए। और जब हम सेकंड वाले एटम के रिस्पेक्ट में निकालेंगे तो del E upon del C two equals to zero होना चाहिए। ये कंडीशन है हमारी वेरिएशन मेथड की। और हमको ये कैलकुलेट कब करनी है, ए इक्वल्स टू वन रखते हुए। एक बार हमें पता है कि वो इलेक्ट्रॉन्स दोनों एटम से एक एक बार में ही इंटरेक्ट कर रहा है, तो एक बार हम C one equals to one रखेंगे और एक बार हम C two equals to one रखेंगे, तब ये हमको वैल्यूज मिलती हैं। तो ये हमारा वेरिएशन मेथड का प्रिंसिपल है कि जिस भी वेरिएबल से कोई एनर्जी रिलेटेड है उस वेरिएबल के रिस्पेक्ट में एनर्जी मिनिमम होगी तो वो वैलिड होगा और स्टेबल होगा। किसी भी चर के सापेक्ष में जिसके द्वारा वो ऊर्जा हम ज्ञात कर रहे हैं, उस चर के सापेक्ष अगर हम अवकलित कर दें किसी आ, की ऊर्जा को, किसी तंत्र की ऊर्जा को, तो वो न्यूनतम मान वाला जो वैल्यू आएगा वही स्टेबल होगा, वही स्थायी होगा। और यहाँ पे हमें पता है मिक्सिंग कोफिशिएंट रिस्पॉन्सिबल है एनर्जी कैलकुलेट करने के लिए, तो हमने वेरिएशन मेथड में मिक्सिंग कोफिशिएंट के रिस्पेक्ट में एनर्जी निकालनी है तो वो मिनिमम होनी चाहिए। अब हमने जो एनर्जी कैलकुलेट करी वेरिएशन मेथड के थ्रू, और वेरिएशन मेथड में इन तीनों समाकलन को, इन तीनों इंटीग्रल्स को यूज़ करके, तो देखिए आपके सामने ये जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल पॉजिटिव वाली एनर्जी है वो क्या निकली, H A A Coulomb integral plus H A B resonance integral upon one plus S A B overlap integral, मतलब सारे पॉजिटिव सिंबल।
तो ऑब्वियसली वो बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है, स्थायी है, न्यूनतम होगा। तो ये इसका ग्राफ अगर हम दिखाते हैं तो ये मिनिमम वाला होगा ई प्लस। और जब एंटी बॉन्डिंग वाला हम निकालेंगे तो उसकी जो वैल्यू हमको मिलेगी वो कैसी मिलेगी, देखो ध्यान से, H A A minus H B upon one minus S, मतलब सब नेगेटिव क्योंकि विपरीत दिशा में होगा। इसको हम ग्राफिकली दिखाना चाहें तो ये आपके सामने ग्राफ है, ये एनर्जी, अगर ये एटॉमिक एनर्जी है, जब वो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बना रहे हैं तो एक बॉन्डिंग है, एक एंटी बॉन्डिंग है, तो ये हमारे पास इस तरीके से मिलता है। तो ये पूरा linear combination of atomic orbital पे जब हमने क्वांटम वाली मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी लगाई तो केवल एक तो हमको उसका वेव फंक्शन निकाल के दिखाना था मिक्सिंग कोफिशिएंट के बेस पर, और एक दूसरा हमने जब वेव फंक्शन निकाल लिया तो वेव फंक्शन के बेस पर हम एनर्जी कैसे निकालेंगे बाय यूजिंग वेरिएशन मेथड। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके द्वारा हम आसानी से कैरेक्टरिस्टिक्स जो इनके चरित्र हैं मॉलिक्यूल्स के लिए, कि कॉम्बिनेशन के बाद जब मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनते हैं तो उनके तरंग फलन और ऊर्जाएँ कैसे ज्ञात की जाती हैं। तंत्र के अकॉर्डिंग वेरिएशन चेंज हो सकता है, वेरिएशन मेथड। अगर हम हीलियम पे अप्लाई करेंगे तो वहाँ पे मिक्सिंग कोफिशिएंट के रिस्पेक्ट में एनर्जी नहीं निकलेगी, वहाँ पर न्यूक्लियर अट्रैक्शन भी चेंज हो रहा है बिकॉज वहाँ पे न्यूक्लियस में प्रोटॉन एक नहीं है, दो हैं, और इलेक्ट्रॉन जब हमारे पास अवेलेबल है तो उसके ऊपर दो इलेक्ट्रॉन, दो न्यूट्रॉनों का, सॉरी दो प्रोटॉनों का अट्रैक्शन लगता है, तो वहाँ पर उस, उस न्यूक्लियर अट्रैक्शन के भी मान डिवाइड हो जाते हैं, यानी कि यहाँ पर जेड के रिस्पेक्ट में एनर्जी निकलती है। तो ये डिपेंड करता है कि तंत्र कौन सा है और वो किसके सापेक्ष ऊर्जा के मान ज्ञात कर रहा है। क्योंकि हाइड्रोजन मॉलिक्यूल आयन के अंदर दोनों एटम सेम है तो मिक्सिंग कोफिशिएंट जो मिश्रण गुणांक है उसके सापेक्ष ऊर्जा निकलेगी। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, LCAO-MO approach है ना, जिसको हमने ज्ञात किया है। तो आपको बच्चों अगर मेरा लेक्चर पसंद आया है तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब जरूर करिए, और नेक्स्ट हम आपको इसके हाइब्रिडाइजेशन के ऊपर मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल अप्रोच और क्वांटम अप्लाई करेंगे। थैंक यू सो मच बच्चों।